हलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माय यूट्यूब चैनल प्लैनेट्री सिक्स नाइए आज मैं जॉडिक साइन कैंसर के बारे में बता हूँ ली उनकी परसनल लाइफ उनकी हेल्थ और उनका करियर इतीनों ही जो फील्स है इन तीनों के बारे में हम पता करेंगे 2020 में कैसा रहेखा यह साल उनके लिए और जो कार्ड में यूज कर रही हूं है लॉस्ट है ऑफ नॉस्टिमस और कीसी से हम बता लगाएंगे में तेया में इन जूसाद्धी कोम कि रेग पीजिया ये को से गोर्मायी सेपले ये नूसे जली जली सिरती长। okay so you can see this कुछ ऐसा पास्ट में हुआ है, जो आपको एक experience की तरह आपके साथ अभी है, अगर आप अपने career की बात करते हैं, तो पास्ट में कुछ ऐसा हुआ है, कि आपके साथ कुछ गलत हुआ है, आपके जो दोस्त हैं, उन्होंने आपको या तो business में betray किया है, या फिर गलती से आपने किसी employee को अपने काम से निकाल दिया है, जो भी कुछ हुआ है, वो एक गलती से हुआ है, चाहे वो आप से हुई हो, या आपके boss ने आपको निकाला हो, या आपने अपने अंडरकाम करने वाले किसी employee को गलती से निकाल दिया हो, मिसरनस टैंडिंग की जिसकी वज़े से आपका जो काम है उस पे बहुत फर्क पड़ा है अगर आप एक employer है आपका खुद का business है तो आपने किसी गल्ती के चलते किसी misunderstanding के चलते अपने employee को अपनी company से निकाल दिया है या फिर अगर आप किसी company में employee है तो आपके employer ने आपको company से इस्य sinners standing agreement निकाल दिया आइसोलेट कर दिया को company से है अब आप एक से situation में हो जहां design करना चाही हो कि आपको क्या करना है अगर आप एंपलॉई हो किसी company में काम कर रहे हो तो हो सकता है कि आपकी company में काम कर रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि क्या आपको वापस उस company में काम करना चाहिए या नहीं वापस उस opportunity को लेना चाहिए या नहीं आप ये चीज़ सोच रहे हैं तो tarot card आपको कहते हैं कि आपको वो opportunity accept कर लेनी चाहिए क्योंकि वो आपके लिए बहुत अच्छा proof होगा आपके एक मिंत्र की तरह हैं वो आपके लिए अच्छा रहेंगे ठीक है और अगर आप किसी company में काम करते हो और वो company वाले अपनी गलती मान के आपको दुबारा बुला रहे हैं अपनी company में तो आपको ये opportunity accept कर लेनी चाहिए और उस company को दुबारा जॉइन कर लेना चाहिए तो बहुत ही simple cards हैं बहुत ही clear reading है next हम बात करेंगे आपकी personal life के बारे में कि आपकी personal life में क्या चलवा है लॉस्ट्रेट अफ नॉस्ट्राइमस प्लीज टेल मी अबाउट cancerians कर राशी के बारे में मुझे बताईए कि ये साल उपके लिए कैसा रहेगा परसनल लाइफ के बारे में तो आप इस साल एक प्रिंस की तरह है अगर लड़की लेडीज ये टेल कार्ड रिडिंग सुन रही है तो आप एक राश्कुमारी की तरह है एक प्रिंस की तरह है इस रीडिंग में आपकी personal life में आप खुद में एक अपने आप में complete है आप खुश है और आपको हर चीज की facility है जो चीज आपको चाहिए वो आपके पास है अब आप जो एक spiritual level पर है आप खुश है और आप अपने आप में spiritual level पर है इस समय और आप आगे बढ़ना चाहते हैं आपका कुछ मकसद है कोई चीज अचीज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप आगे बढ़ रहे हैं और आप बहुत confident है आप बहुत confident है कि आपको चीज मिलेगी तो आपकी personal life अच्छी है बहुत अच्छी है अगर आप married है तो थोड़ा सा stress है आपके और आपके partner के बीच में और हलका फुलका stress है आपके और आपके पार्टनर के बीच में आप दोनों busy है तो एक दूसरे के लिए वक्त आप लोग नहीं निकाल पाते हैं जिसकी वज़े से मेभी आपके कोई घर में जो senior है वो लोग आपको advice करते हैं कि आपको आपस में प्यार से रहना है तो personal life में थोड़ा बड़े लोग आपको समझाते रहते हैं कि आपको आपस में अन्बन नहीं करनी है प्यार से रहना है और ये बहुत ही soft level पे हो जाता है ये ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा issue है तो आपकी personal life कुल मिला के अच्छी है और आप भी काफी strong तरीके से नज़र आ रहे हैं इसमें आप हो सकता है कि आपका partner आपकी intellectual level को match नहीं कर पाता जो आप सोचते हैं वो उस तरीके से नहीं सोच पाता और यही कारण है कि थोड़ा सा mission standing होती है लेकिन इत्ती जादा नहीं है कि जो control ना हो और manage ना हो तो कुल मिला के अच्छी reading है personal life की आप strong है बहुत strong है बहुत confident है और बहुत ही motivated है इस समय आगे बढ़ने के लिए साथ ही साथ आप में बहुत intellectual property है इस समय आप बहुत intellectual है बहुत आप अपनी बुद्धी से काम कर रहे है जो कि एक बहुत अच्छा कार्ड आपके लिए आया है तो it's a winning card बहुत अच्छे कार्ड आया है तो personal life भी आपकी बहुत अच्छी जाएगी और जो भी आपके partner है कोशिश करें कि उनसे प्यार से बात करके चीजों को सुलजाया जाए अब हम बात करेंगे आपकी health के बारे में कैसा रहेगा 2020 का साल आपकी health के लिए specially जैसे अभी COVID-19 का जो खत्रा है पूरे भारत में और सारे world में तो मैं जानना चाहूंगी कि अब आपके लिए कैसा रहेगा cancerians के लिए नॉस्टर ऑफ नॉस्टर अमिज प्लीज टेल मी अबाटी health of the cancerians कैसी health रहेगे उनके 2020 में कैसी health रहेगे उनके 2020 में प्लीज टेल में स्वल में स्वल में प्लीज टेल रहे नॉस्टर फर बुम बाheure रहे लुब उनके winter जीज एफ़ इस congestवर में काफी कार्ट्स मुझे फूल करने पड़े क्योंकि मुझे एक प्रॉपर आंसर चाहिए था थोड़ा सा कंसर्न है जैसे कि अभी मैंने आपको यह कार्ट दिखाया था आपकी परसनल लाइस में यही कार्ट दुबारा आया है तो मतलब यह है कि आप जिस पोजिशन पर अभी है आप स्ट्रॉंग है अच्छे हैं आप अपनी फैमिली के साथ है ठीक है अच्छा है कहीं न कहीं एक आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि यदि आप क्योंकि देखें कि आपका फॉर्चुन वाला कार्ट आया है पील क्यां आप जिसमें कि आप बर्ड भी लेख सकते हैं जो भी वायरिस चल रहे हैं वो कहीं न कहीं यह पूरा कर्म चक्र की ओपर है तो मैं यह नहीं कहा हैं कि थोड़ा आपको खत्रा है या कुछ ऐसा पस यह है कि यदि आप नौन वेजिटेरियन है तो कहीं न कहीं आपको अभी थोड़ा सतर्क होनी की जरूरत है, क्योंकि आपका एक आइसोलेशन का कार्ड आया है, विच मीन्स कि आपको अबेंडन्ट कर सकते हैं लोग, तो कहीं न कहीं ये रिलेट करता है, तो आपको थोड़ा सा सतर्क रहना है कि आप भीरभाड वाली जगह में ना जाएं, अपने हातों को सैनिटाइजर से साफ करें, किसी इसे भी टच ना करें, कोई भी सबसे थोड़ा सा डिस्टन्स बना करके रखें, जो भी सेफटी मेजर आ रहे हैं, वो आपको फॉलो करने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपकी जो रीडिंग है, उसमें एक तो कर्म चक्र आया है, कर्म चक्र आया है, जिसमें आप ये बर्ड को देख सकते हैं बहुत क्लिरली, ठीक है, तो ये बर्ड और जो भी आइनिमल्स हैं, ये कर्म चक्र में आ रहे हैं, तो कहीं न कहीं ये ये शो कर रहे हैं, कि जो भी आप जो भी आपने कर्म किये हैं, वो रिजल्ट वापस आएगा, पर कोई हना की तो भार्वश में बोगाए नियुकर तो कि ऱीज काने बिल्कुल बंद सबें और यह सकते हैं आपको कहीं न कहीं आइसलेशन में रख सकते हैं, आपको अबेंडन भी कर सकते हैं, मैं बहुत ही clear reading करती हूँ, मैं sugarcoat करके नहीं बोलती हूँ, क्योंकि फिर there is no use, फिर इस reading का कोई फायदा नहीं है, अगर मैं sugarcoat करके आपको अच्छा-च्छा बोलू तो फिर आप लोग क्य आपका देखने का क्या फायदा है अच्छा अच्छा सुनना नहीं है हमें reality सुननी है जो आपका future आ रहा है वो सुनना है और आपका future clear यह दिखा रहा है कि कहीं न कहीं आपको सतर होने की जरूरत है इस समय क्योंकि wheel of fortune है और साथ में abandoned का card है abandoned के card का मतलब है कि लोग आपको छोड़ देंगे या छोड़ने के situation बन रही है ठीक है तो आपको बहुत ध्यान रखना है और आपको थोड़ा alert रहना है अपनी health को ले करके ठीक है और अगर आप ऐसा करते हैं tarot card की बात मानते हैं जो आपको advice हमने दी है तो आपका यह वाला card यह card है treasure का यह card है wellness का यह card है good health का तो यह card आपका आया है लेकिन उससे पहले आपको यह जो मैंने आपको बात बताई है कि आपको ध्यान रखना है और थोड़ा आइसोलेट होकर रहना है लोगों से इस चीज का ध्यान रखना है अगर आप सब ध्यान रखते हैं तभी आप इस मुसिबत से बच पाएंगे आप इस पर इस परसन को देख रहे हैं यह जो होक है यह हैं जो भी इस को इस डंडी से हटा रहा है तो यह problem जो आपकी लाइश में अगर आने के चांसे है तो इसको आप तभी हटा पाएंगे और एक बार हट गई तो आप एकदम हैं और को प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी थोड़े से वलनरेबल हैं अभी आप इस कंडिशन में तो प्लीज आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और मेरी और अपडेट्स अगर आपको जाननी तो आप प्लीज मुझे सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को जिससे कि मैं आपको और अच्छे टिप्स दे सकूँ और आपको फ्यूचर बता सकूँ आपकी हेल्थ को लेकर आपकी पर्सनल लाइफ और आपकी करियर को लेकर आपकी पर्सनल लाइफ और करियर दोनों बहुत अच्छे आये हैं बस मुझे कंसर्न है कैंसेरियन्स आप लोगों की हेल्थ को लेकर ठीक है, मिल करके ही हम इससे फाइट कर सकते हैं चलिए, अगर आप सब चीजों का ध्यान रखते हैं, तो definitely good health आपके card में है, बट ये काफी आगे चलके आएगी अगर आप पूरे precautions follow करके तो good health आएगी ठीक है, बस थोड़ी health पे द्यान रखिए, थोड़ा सब distance बनाएगे, थोड़ा safety measures जो सारे बताये गए हैं, उन सब को follow करिए और सब ठीक हो जाएगा Okay, thank you for watching my video and if you like what I do or मेरा ये आपको अच्छा लगा तो please subscribe करिए मेरे चैनल को, like करिए और मेरी वीडियो को share Thank you and have a nice day